हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन में। बात करते हैं UPTET EXAM 2021 में। तो फ्रेंड्स, जो लोग पहली बार जो है यूपी टेट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो उन बच्चों को जो है बहुत ज़्यादा ये चीज़ रहती है उनके अंदर कि क्या रख के ले जाना है, क्या कैसे जाना है, कैसी परीक्षा देनी है। तो उनके लिए मैंने एक वीडियो बनाया है, तो आप जो है वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और इसमें जो भी चीज़ें हैं वो हम आपको जो है यहाँ पर क्लियर कर देंगे। तो चलते हैं फ्रेंड्स, शुरू करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, सबसे इसमें जो पहली बात है एग्ज़ाम देने के लिए, तो वो होता है आपका कॉन्फिडेंस। आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत अच्छे लेवल का होना चाहिए, भले ही आपकी तैयारी इतनी बेस्ट ना हो, कॉन्फिडेंस बहुत काम आता है। यदि आपका कॉन्फिडेंस अच्छा है तो आप बेस्ट से बेस्ट करने की कोशिश कर सकते हैं। और अब बात करते हैं इसकी जो है परीक्षा जो है परीक्षा हॉल में क्या-क्या लेके जाना है। तो सबसे मेन चीज़ जो है परीक्षा हॉल में जाने से पूर्व जो है आपको सबसे मेन तो यही है कि आप सबसे पहले जो है टाइम पर पहुँचें। एग्ज़ाम जो है आपका जो है प्राइमरी लेवल का आपका जो एग्ज़ाम्स है तो वो आपका जो है दस बजे से शुरू होगा और ये साढ़े बारह बजे तक जो है इसका टाइम है। दस बजे से एग्ज़ाम्स जो है यहाँ पर लिख दे रहे हैं, वहाँ समझ नहीं आ रहा है। तो ये आपका जो है साढ़े बारह यानी कि आपका ढाई घंटे का एग्ज़ाम होगा। तो दस बजे का एग्ज़ाम जो है शुरू होगा। तो आपको जो है ADMIT CARD में लिखा है कि आपको तीस मिनट पूर्व पहुंचना है, तो आप तीस मिनट पूर्व पहुँचने की कोशिश के चक्कर में ना रहें। आप जो है वहाँ पर नौ बजे जो है एग्ज़ाम सेंटर के बाहर पहुँच जाएँ और उसके बाद आराम से रिलैक्स होकर वहाँ पर दस पाँच मिनट अपने आराम से बैठें। आप ये नहीं सोचें कि तीस मिनट पूर्व पहुँचना है तो उसी टाइम पर पहुँचेंगे। आप नौ बजे तक जो है नौ ए एम तक जो है कॉलेज में पहुँचने की पूरी पूरी कोशिश करें, टाइम से जाएं। और इससे जो कैंडिडेट लेट हो जाते हैं तो उनके अंदर बहुत बड़ा एक घबराहट होने लगती है, डर हो जाता है, तो उससे जो है एग्ज़ाम आपका बिगड़ जाता है। तो आप जो है एग्ज़ाम हॉल में पहले से पहुंच जाएं। और इसके साथ साथ जो है आपको जो भी चीज़ें हैं तो परीक्षा में जो है पहले टाइम से पहुँचें और अपना जो है प्रवेश पत्र जो है वो आप जो है पहले से निकलवा लिए होंगे और नहीं निकलवाए हैं तो अपना जल्दी से निकलवा लें। तो प्रवेश पत्र के साथ जो है अपने ऑनलाइन आवेदन में अंकित फ़ोटो एक जो है आपको पहचान पत्र लेके जाना है। जो भी जो आपने जो है फॉर्म ऑनलाइन किया था तो उस टाइम आपने जो भी अपना जो है लगाया है तो उसमें जो है आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है तो आप देख लें। तो ऑनलाइन आवेदन में आपने जो भी अपना डॉक्यूमेंट लगाया है तो वो आप लेके जाएं। फ़ोटो युक्त पहचान पत्र होना चाहिए आपका। और इसमें जो है आपका फ़ोटो युक्त पहचान पत्र के साथ साथ जो है आपको और पहचान पत्र की मूल प्रति लेके जाएँ। पहचान पत्र जो है उसकी जो है मूल प्रति लेके जाए। काफ़ी कैंडिडेट क्या करते हैं कि जो है जीरोक्स लेके पहुँच जाते हैं और फिर जो है उनको एग्ज़ाम सेंटर में प्रवेश नहीं दिया जाता है। तो इसकी मूल प्रति ले जाएँ और आपका जो भी प्रशिक्षण योग्यता है, आपने बीएड किया है अथवा जो है आपने बीटीसी किया है, जो भी आपका हो, तो आप बीटीसी या डीएलएड जो भी हो आपका, उसकी जो है आप अपना सेमेस्टर की जो है मूल प्रति, इसकी भी जो है आपको मूल प्रति जो है साथ में लेके जानी है। और जो कैंडिडेट हैं, जिन कैंडिडेट का जो है अभी जो है एक या दो सेमेस्टर का रिजल्ट आया है, जिनका जो है कंप्लीट नहीं हुआ है, प्रशिक्षण कंप्लीट नहीं हुआ है, तो ऐसे कैंडिडेट जो कैंडिडेट जो है उनका जो है उनके पास जो है इंटरनेट का जो है रिजल्ट जो होता है, रिजल्ट आता है, तो इंटरनेट वाली उनके पास जो है कॉपी होगी। तो वो इंटरनेट की कॉपी जो है अपने कॉलेज में जाएँ तो प्राचार्य से या वहाँ पर कोई भी समक्ष अधिकारी वहाँ पर जो भी हो आपका, तो वहाँ से भी कॉलेज में जो है प्राचार्य हैं जो भी हैं, आप उनसे जाके उसको जो है प्रमाणित करा लें। ये कॉपी जो है इंटरनेट वाली कॉपी, जो इंटरनेट की कॉपी है, तो इंटरनेट की कॉपी जो है आपकी प्रमाणित होनी चाहिए। ये कॉपी आपकी जो है प्रमाणित होनी चाहिए। इस पर जो है कॉलेज की, कॉलेज में जो है प्राचार्य के आपके साइन होने चाहिए और इस पर जो है अपने कॉलेज की मोहर लगवा लें। तो ये चीज़ जो है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो आपको जो है एंट्री नहीं की जाएगी, आपको प्रवेश जो है नहीं दिया जाएगा। और इसके साथ साथ जो है ओएमआर जो होती है, ओएमआर फिल करने में अपना जो भी आपका जो है रजिस्ट्रेशन है और रोल नंबर है, वो तो ओएमआर फिल करने में आप बहुत ही एक केयरफुली करें, इसमें कोई भी गलती नहीं करें। अपना रोल नंबर वगैरह है तो उसको जो है अच्छे से फिल करें। इसके ऊपर भी मैंने पूरा ओएमआर भरने के लिए एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वहाँ से जाके जो है आप जो है देख सकते हैं। तो ये पेपर तो आपका जो है बहुविकल्पी होगा, तो जो भी चीज़ें हैं उनको आप जो है केयरफुली देख लें और यही चीज़ें हैं जो आपको साथ में ले जानी है। तो आप जो है दोनों का मूल प्रमाण पत्र साथ में लेके जाएं, दोनों का जो है मूल प्रमाण पत्र जो है साथ में लेके जाएं और कोई भी गलती ना करें। टाइम से एग्ज़ाम हॉल में पहुँचें और एग्ज़ाम हॉल में जब पहुँचें तो वहाँ पर एग्ज़ाम में बैठने, सीट पर बैठने से पहले थोड़ा पानी पिएं और रिलैक्स होके बैठें और किसी भी प्रकार की जो है घबराहट ना हो, आराम से एग्ज़ाम दें, परीक्षा दें, अच्छे से अच्छा जो है आपका एग्ज़ाम होगा। तो फ्रेंड्स यही सारी जानकारियाँ आपको देनी थी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे द्वारा जब भी कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।